हाई एब्रिवान फिर से और एक नया वीडियो में आप सभी के सवगत सो फ्रेंड्स आज एक लाइन्ड आई है है हैर कट करने के लिए तो इनका है ज्यादा छोटा नहीं करेंगे मीडियम हैर कट और सेविंग करेंगे तो मैं आची तरह से इसका फूल डिटेल्स हैर कट का तूटोरियल बताएंग बताऊंगा तो आप लोग पूरा वीडियो देखो अच्छा लागेगा और चैलेंग पर आभी तक सास्काइब नहीं किये तो चैलेंग को सास्काइब करके बेल नोटिकेशन अन कर दो जैसे नया वीडियो आएगा तो उसका नोटिकेशन आपको मि लोग फेंस जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो क्या मैं हेर का का एक साइट का लियाड बना के दो नम स्टीमार में Elektrik स्टीमार का दो नमबर बलेड लगा कै इसको छोटा कर रहा हूं क्लाइंट को इस से जदा छोटा नहीं चाहिए दो नमबर से जदा छोटा नहीं तो स्टीमर हो गया अभी देखो इसको कंगी से मैं मिला रहा हूं तो दो नमबर के बाद और मेसिन से मैंने ब्लेड निकल दिया जीर नमबर से कंगी से इसको मिला रहा हूं तो इसका जो मिलाने का ट्रिक्स है वो मैं आज नहीं बताऊंगा आप लोगों को बाद में कही करकाट कैसे कर रहा हूं कांगी से इसको मिलाएंगे देख सकतो हैं साइट का बाल मैंने कांगी से और स्टीमार से मिला दिया अभी पीछे का साइट भी थोड़ा मिलाएंगे और फेंट से पीछे का बाल का भी मैं उपर का जो हैर है उसको उपर करके क्लिप लगाएंगे और क्लिप लगाने के बाद स्टीमार से वही दो नंबर ब्लेट से आम नीचे का जो ह्यार है इसको भी छोटा करेंगे कांगी लगा के कि वीडियो थोड़ा फास्ट कर दिया वीडियो नहीं फास्ट करूंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो वीडियो फास्ट क्या हुआ है वीडियो आप चोटा कर दिया अभी दो नमर के जो क्लिप है उसको निकाल दिया स्टिमार से अभी ऐसे ही जीरो नमर से और कांगी से हैर को पिछे का हैर भी मिलाएंगे और पिसे बौय है कट को आपको अची तरह से और भी टूटॉरियल चाहिए तो कैसा काटिंग में बताऊ कैसे कैसा बॉय काटिंग चाहिए तो बॉय का हैर कट का हम फुल टूटॉरियल बॉय सोभर के साथ आप लोग को सिखाएंगे तो तो फिर देख सकते हो पीछे का साइट का बाल मैंने मीक्स कर दिया स्टीमा से फिर इस साइट का जो है बाल इसको भी हम लेयर कर लेंगे लेयर करके ऐसे क्लिप से उपर का जो बाल है क्लिप से लगा लेंगे क्लिप फिर से वही दो नमबर सिस्टीमा से उस साइड जैसे छोटा किया था इस साइड भी दो नमबर क्लिप लगा के छोटा करेंगे छोटा छोटा काने के बाद वही दो नमबर वो जो क्लिप है उसको निकाल के कांगी से इस साइड भी मिलाएंगे आची तरह से तो फिर देख सकते हो पूरी तरह के से तीनों साइड मैंने बाल दो नंबर से छोटा करके इसको कंगी और टीमर से मैचिंग कर दिया अभी इसको राउंड करेंगे तीनों साइड आच करेंगे अजागे तीनों साइड भी मैंने दूच जाल जाब मैंने अग्छों करेंगे अबर से थे साइड तीनों साइड भी मैंन। तो फेंस देख सकते हो मैंने पूरा है तीनों साइट राउंट कर दिया कंपलिट होने वाला है फिर हम ऊपर का जो बाल है सरके ऊपर का उसका काटिंग करेंगे तो ऊपर का जो बाल है उसको पहले गिलां करेंगे गिला करude करेंगे तो इक हटम हो जाए मैंने उपर का बाल पुरा गीला कर लिया वास कर लिया से, बस मैंने कट कर दिया अभी उपर का जो बाल है जिदना प्लाइन को छोटा करना है इतना पुचके मैं छोटा कर रहा हूँ अब लोग देखो अच्छी तरह से कंगी से इसको दो उंगले के बीच में पकड़के काटिंग कर रहा हूं कि अच्छी तो पेंड देख सकते हो उपर का यार है और काटिंग कर चुका हूं खतम होने बाला है काटिंग करके अभी इसको काटिंग कंप्लिट हो गया है अभी समने का जो बाल है इसको भी सीधा करके काटिंग करेंगे इस सिंपल हैर काट है तो सीधा करके इसको बाल काटिंग कर देंगे तो फिर देख सकते हो इसका जो व्राइड है दाड़ी है इसको सेविंग करेंगे तो पहले स्टीमार से बाल छोटा-छोटा कर लेंगे जीरो से स्टीमार के जीरो नंबर से इसको छोटा कर लेते हैं पुलО कि पर craft में एंबंगे हैं आ से शिल पिर रीमार से जीरो में पूस्किनिए देलूरें में पूरा बाल चोटा चोटा कर दिया फिर सेविंग करेंगे तो सेविंग करेंगे डेनिम क्रीम से तो क्रीम लगा के अभी ब्रास करेंगे करेंगे तो पेंगे वीडियो फास्ट है तो इसलिए बहुत जल्दी जल्दी दिखा रहा है वीडियो थोड़ा फास्ट किया हुआ है अब लोग क्या मैं पूरा वीडियो अप्ड़ोट करूं तो बहुत लंबी हो जाएगी कम से कम 30-35 मिनित का वीडियो बन जाएगा तो मैं मैंने इसलिए वीडियो को फास्ट करके वह सब्सक्राइब कर रहा हुँ तो से देख सकते हो सेविंग ब्रास कंप्लिट हो गया है अभी ब्लेट से सेविंग करेंगे फिस ब्लेट लगा लिया फिर सेविंग करेंगे आप लोग देखो सेविंग और फेंड्स चैलन को अभी तोक सास्काइब नहीं किये हो तो चैलन को सास्काइब करके बेल नुट्रेशन आंकर दो और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करो और आप लोग कमेंड में बताओ तो बॉय का कैसेया स्टैल चाहिए चाहिए थियाश डाइ स्टैल लिया कलार कॉन सा चाहिए तो ब्लूय का जो जैसे स्टैल आप लोग दिखना करते हो तो तो सैशन में बनाने के कोउसिस करूंगा अब अब इस यह पर देखो कि और फेंस आप लोग ज्यादा तरह कॉमेंट करते रहते हो ओमेन का हार्स हर तरह के जो जैसे कि हमारे जो फालार है यह विलेश में है तो इधार ज्यादा ओमेन हेर कटिंग या कोई भी स्टाइलेस काम करने काम आता है तो अब लोग ज्यादा तो बॉय का कोई स्टाइल बता होगे तो वह हम करके अब लोगों को दे सकते हैं रिक्वेस्ट का वीडियो और फेंस सेविंग कॉंप्लिट होने बाला है कर दो बाला है कि देख सकते हो सेविंग पूरी तरह से कंप्लिट हो गया है इसका जो मोच है इसको थोड़ा साइज करेंगे इसको ऐसे मोच सिंग्धम स्टाइल का मोच रुखना है तो मैंने मोच को थोड़ा स्टाइलिस करूंगा और फेंज हमारे चलेंग पर टेन के फैमेली बहुत जल्दी होने बाला है अब्लुक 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 करो और नोटिफिकेशन अन करके रखो जैसे न्यू न्यू वीडियो अब्लूट करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा तो सेविंग करने के बाद जो प्री है इसको फेस के अपर पानी वाटर डालके लगा रहे लेंगे फिर टीसू से वाटर को लिमूब कर लेंगे यह देनीम का लोसन है वो देनीम से सेविंग किया और लोसन भी मैंने लगा दिया पिर जो लास्ट जो था राउंड का ब्लेड से राउंड करेंगे पुरे हैर कट किया था उसका राउंड करेंगे कांचोरी का भी स्टाइल से स्टाइल इस करेंगे और फेंस और फेंस से हैस्टाइल सिंपल हैस्टाइल था तो स्टाइल कैसे लगा अब लोग कॉमेंट में बताओ हेर काटिंग भी कैसा लगा और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप लोग चलन को सास्काइब करके रखो और चलन को सास्काइब करके बेल नोटिकेशन अनकर दो जैसे नीज वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिकेशन आपको मिल जाएगा और फेंस इंस्टेग्राम में भी फॉलो कर लो इंस्टेग्राम का लिंक डिस्किप्शन में है उदर साचाचा रिल्स में अपलोड करता हूं कि फाइनली फेंस लुक देख सकते हो कि अधर क्रीम लगाएंगे जैसे सेविंग किया था उसका जो बालों का सेविंग किया उसको क्रीम लगाने से सॉप्टी होता है तो लास्ट में हैर कट और सेविंग कंप्लिट हो गया है लुक अभी देख सकते हो तो यह स्टाइल नहीं है सिंफुल है तो सिंफुल है एर कट किया और और हैस्टाइल अच्छे लगे तो लाइक कमेंट करो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टेक क्यार